Welcome to signyourdoc. Hello everyone, I am Kishan from signyourdoc. आज इस video में हम बात करेंगे कि आप अपने Shopify store के checkout page को अगर आप कस्टमाइज़ करना चाहते हैं तो वो आप कैसे कर सकते हैं, उसका स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस आपको इस video में बताया जाएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे आपको रिलेटेड वीडियोज़ मिलते रहेंगे जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं। Shopify store पे अगर आपको सर्विस एंड सपोर्ट की रिक्वायरमेंट है तो कॉन्टैक्ट की डिटेल आपको इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ से आप कॉन्टैक्ट करके जो भी आपको हेल्प एंड सपोर्ट रिक्वायर्ड है वो आप वहाँ से ले सकते हैं। Shopify store पे checkout page को कस्टमाइज़ करने से पहले सबसे पहले आपको अपने अकाउंट में जो पेमेंट गेटवे है वो आपको अपने पेमेंट गेटवे आप अपने अकाउंट में ऐड करना होगा। अगर आपने अभी तक पेमेंट गेटवे ऐड नहीं किया है तो इस चैनल पे आपको एक सेपरेट video मिल जाएगा, उस video को आप देख सकते हैं। उसमें आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस आपको बताया गया है कि कैसे आप अपने अकाउंट में पेमेंट गेटवे और पेमेंट सेटिंग्स को कंप्लीट कर सकते हैं। सक्सेसफुली पेमेंट गेटवे ऐड होने के बाद आप अपने जो checkout page है उसको कस्टमाइज़ करना स्टार्ट कर सकते हैं। कस्टमाइज़ करने के लिए आपको सबसे पहले आपको जो Shopify अकाउंट है वो अपना अकाउंट लॉगिन करना होगा। सबसे पहले आपको Shopify store account login करना होगा। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स। जैसे आप सेटिंग ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शंस मिलेंगे एंड यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा चेकआउट। इस चेकआउट ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप चेकआउट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शंस मिलेंगे। यहाँ पे आपको कॉन्फ़िगरेशन का ऑप्शन मिलेगा एंड then आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा कस्टमाइजेशन। इस कस्टमाइज ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप कस्टमाइज ऑप्शन पे क्लिक करेंगे checkout customize page open होगा। पेज ओपन होने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा लोगो का। अगर आप यहाँ पे लोगो अपलोड करना चाहते हैं, जैसे अभी यहाँ पे कंपनी का जो नेम आ रहा है उसकी जगह आप अपना लोगो अपलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा ऐड इमेज। इस ऐड इमेज ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा एंड ऐड इमेज ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना जो लोगो है, कंपनी का लोगो, वो आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। यहाँ से आप कंपनी लोगो सेलेक्ट कर सकते हैं एंड सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा डन। यहाँ पे आपका कंपनी का लोगो अपलोड हो जाएगा। यहाँ से आप लोगों की साइज चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आप छोटा या बड़ा लोगो जो भी साइज रखना चाहते हैं वो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। Then आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा लोगो अलाइनमेंट। यहाँ पे आप लोगो किस कहाँ पे रखना चाहते हैं, लेफ्ट सेंटर या फिर राइट में। अगर सेंटर में रखना चाहते हैं तो सेंटर में रख सकते हैं, राइट में रखना चाहते हैं तो राइट में रख सकते हैं। नेक्स्ट आपको ऑप्शन मिलेगा बैकग्राउंड इमेज। अगर आप हेडर की बैकग्राउंड इमेज चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा ऐड इमेज एंड then आप यहाँ पे जो भी इमेज आप यहाँ पे अपलोड करना चाहते हैं वो आप इमेज यहाँ से ऐड कर सकते हैं।
यहाँ से इमेज आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। इमेज अपलोड होने के बाद आपको यहाँ पे इमेज को सेलेक्ट करना है एंड सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है डन। जैसे कि आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे आपकी जो बैकग्राउंड इमेज है वो यहाँ पे चेंज हो जाएगी। सेकंड आपको ऑप्शन मिलेगा बैकग्राउंड 1। अगर आप यहाँ पे जो फर्स्ट बैकग्राउंड है यहाँ की अगर आप इमेज या कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा ऐड इमेज एंड then आपको यहाँ पे इमेज सेलेक्ट करनी है, then click करना है डन। जैसे कि आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे जो बैकग्राउंड इमेज है वो चेंज हो जाएगी। अगर आप इमेज की जगह कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको कलर का ऑप्शन मिल जाएगा। आप इमेज की जगह कलर, जो भी कलर रखना चाहते हैं बैकग्राउंड का, वो आप यहाँ से कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा बैकग्राउंड 2। अगर आप इस सेक्शन की इमेज या कलर चेंज करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा ऐड इमेज, then आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा, इमेज सेलेक्ट करनी होगी, then आपको क्लिक करना है डन। एंड सेकंड जो बैकग्राउंड है वहाँ की इमेज आपकी यहाँ पे चेंज हो जाएगी। अगर यहाँ पे कोई और इमेज यूज करना चाहते हैं तो वो इमेज सेलेक्ट कर सकते हैं, then आपको क्लिक करेंगे डन, तो यहाँ पे जो बैकग्राउंड इमेज है वो यहाँ पे सक्सेसफुली चेंज हो जाएगी। नेक्स्ट आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से आप जो भी कलर रखना चाहते हैं वो कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा टाइपोग्राफी। यहाँ पे अगर आप हेडिंग का फ़ॉन्ट वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पे फ़ॉन्ट वगैरह चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे, यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको ऑप्शन मिलेगा checkout layout. अगर आप checkout जो पेज है वो 1 पेज का रखना चाहते हैं या फिर 3 पेज का checkout रखना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। जनरली फर्स्ट पेज checkout ज़्यादा यूज़फुल होता है because customer जो है ड्रॉप नहीं करता है। ये सभी सेटिंग्स कंप्लीट करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा सेव। सेव के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपकी सेटिंग्स सेव हो जाएंगी एंड then आप यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा एग्जिट। इस ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से एग्जिट कर सकते हैं। जैसे आप एग्जिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको कुछ अदर्स ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कस्टमर कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन। यहाँ पे जो कस्टमर से आप क्या क्या कलेक्ट करना चाहते हैं, फ़ोन और ईमेल या फिर ईमेल जो भी सेलेक्ट करना चाहते हैं वो ऑप्शन यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। Then आपको ऑप्शन मिलेगा show a link to customer to track their order. अगर आप कस्टमर को चाहते हो कि वो अपना कस्टमर ऑर्डर ट्रैक कर सके तो इस लिंक को यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको ऑप्शन मिलेगा required customer to log in to their account before checkout. अगर आप कस्टमर को लॉगिन करवाना चाहते हैं checkout से पहले तो इस ऑप्शन को आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं।
नेक्स्ट आपको ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, कस्टमर इन्फॉर्मेशन। आप कस्टमर से क्या क्या इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको फुल नेम में फर्स्ट नेम और लास्ट नेम अगर आप लेना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। कंपनी नेम अगर आप लेना चाहते हैं तो आप रिक्वायर्ड सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज don't include select कर सकते हैं। सेकेंड है एड्रेस लाइन 2, अगर आप रखना चाहते हैं तो यहाँ पे रख सकते हैं, अदरवाइज ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। शिपिंग एड्रेस, फ़ोन नंबर अगर आप रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं, अदरवाइज ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। मार्केटिंग ऑप्शन में यहाँ पे आप ईमेल सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा टिपिंग। अगर आप चेकआउट के पेज पे टिपिंग ऑप्शन रखना चाहते हैं, अगर आप कस्टमर से चाहते हैं कि वो कुछ टिप करना चाहें तो वो आप यहाँ पे ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पे छोड़ सकते हैं आप इसको। नेक्स्ट आपको ऑप्शन मिलेगा एड्रेस कलेक्शन प्रेफरेंस। यहाँ पे आप कस्टमर से शिपिंग और बिलिंग जो एड्रेस है वो डिफरेंट रखना चाहते हैं तो वो रख सकते हैं। यहाँ पे आपको चेकआउट लैंग्वेज मिलेगी इंग्लिश, एंड यहाँ पे आपको कुछ चेकआउट रूल मिलेंगे वो आप चेक कर सकते हैं। सभी चेंजेस करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा सेव, इस ऑप्शन पे क्लिक करके आप
तो इस तरह से आप अपने Shopify account के जो checkout page है उसको सक्सेसफुली कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर आपको Shopify से रिलेटेड कोई भी सर्विस एंड सपोर्ट की रिक्वायरमेंट है, कॉन्टैक्ट अस की डिटेल आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ से आप कॉन्टैक्ट करके जो भी आपको हेल्प एंड सपोर्ट रिक्वायर्ड है वो आप वहाँ से ले सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे आपको रिलेटेड वीडियोज़ मिलते रहेंगे जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं। Till then, thanks for watching and have a nice day.
Please subscribe to our YouTube channel and press bell button for the latest update and information.